हर हर महादेव, जय महाकाल। आज के इस वीडियो में गुरुजी ने जो उपाय बताया वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास है। यदि आप बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं, ऐसा लग रहा है आपकी किस्मत बिल्कुल आपका साथ नहीं दे रही है, आपको चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा नज़र आ रहा है, बस ये लग रहा है कुछ रह ही नहीं गया लाइफ में आपकी, आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो आप ये उपाय कीजिए। रविवार की पंचमी तिथि पड़ रही है, रविवार के दिन पंचमी तिथि और भी ज़्यादा खास मानी जाती है, तो इस दिन आपको ये उपाय करना है। गुरुजी ने कहा इस उपाय में आपको एक बेलपत्र लेना है, थोड़ा सा शहद और एक लोटा जल। जल आपको अपने किचन से लेना है, जहां आप किचन में पीने का पानी रखते हैं, बाट, बाल्टी, मटका या आरओ रखते हैं, वहां से आपको तांबे के लोटे में जल ले लेना है। एक बेलपत्र लेनी है, बेलपत्र बिल्कुल कटी फटी ना हो, साबुत साफ सुथरी बेलपत्र होनी चाहिए। और बेलपत्र की डंडी में जो छोटी सी एक गांठ होती है उसके तोड़ कर ही आप बेलपत्र समर्पित करें। तो जो बेलपत्र यदि आपको ना मिले तो आप शिवलिंग से उठा लीजिए और उसे अच्छे से पानी से धो लीजिए। तो आपको एक लोटा जल, थोड़ा सा शहद और एक बेलपत्र लेकर शिव मंदिर पहुंचना है। किसी भी समय आप ये उपाय कर सकते हैं, सुबह या शाम को। वहाँ जाकर आपको अब क्या करना है, सबसे पहले आपको अपनी अनामिका उंगली में शहद लगाना है। अनामिका उंगली होती है जो सबसे छोटी वाली उंगली होती है, उसके पास वाली उंगली, उस उंगली में शहद लगाना है और शिवलिंग के ऊपर आपको ओम बनाना है। शिवलिंग के ऊपर ओम बनाने के बाद आपको फिर अनामिका उंगली में आपको शहद लगाना है और माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर आपको सात बिंदियाँ लगानी है। बिंदियाँ आपको ऊपर से नीचे की तरफ लगानी है, मतलब पहली बिंदी शिवलिंग के पास, फिर दूसरी, फिर तीसरी, यानी लास्ट की बिंदी जो सातवीं बिंदी हो वो जलाधारी की तरफ हो, यानी ऊपर से नीचे की तरफ चलना है आपको, ये कर लेना है। उसके बाद जो बेलपत्र आपने ली है उस बेलपत्र को आपको जो आपने ओम बनाया है शिवलिंग पर, उस पर आपको चिपका देनी है। अपनी मनोकामना बोलते हुए जो भी जो भी संकट है, जो भी तकलीफ है, उसके लिए बाबा से प्रार्थना करते हुए आपको वो शिवलिंग पर जो आपने ओम बनाया वहाँ बेलपत्र आपको चिपका देनी है। उसके बाद जो आप एक लोटा जल लेकर गए हैं उस एक लोटे जल को शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आपको जल चढ़ा देना है और थोड़ी देर वहाँ बैठकर आपको प्रार्थना करनी है। तो ये उपाय आप अवश्य कीजिए रविवार के दिन। एक दूसरा उपाय गुरुजी ने बताया है, यदि आपका दुर्भाग्य दूर नहीं हो रहा है, आपकी किस्मत बहुत ज़्यादा ख़राब है और दुर्भाग्य पीछा नहीं छोड़ रहा है आपको, तो आप पंचमी तिथि के दिन हल्दी के जल से स्नान कीजिए। हल्दी के जल से मतलब है कि आप जब आप नहाएं सुबह तो थोड़ा सा जल आपको, थोड़े से जो आप नहाने का जल है उसमें हल्दी डालकर स्नान अवश्य किया कीजिए। तो ये कुछ उपाय है गुरुजी ने बताए हैं, आपको पंचमी तिथि के दिन करने हैं। इससे आपका दुर्भाग्य समाप्त होगा और आपके घर में सुख समृद्धि का वास होगा। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें।